जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब अच्छे ही होंगे। उम्मीद है आपकी प्रिपरेशन भी सही तरीके से चल रही होगी। मैं आशीष पांडे स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। आज हम लोग बात करेंगे CSAT में जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है कॉम्प्रिहेंशन, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। जी हाँ, आपको पता होगा कि CSAT में कुल 80 क्वेश्चन आते हैं, 80 क्वेश्चन आते हैं। इनमें से कम से कम आपको 25 से 30 क्वेश्चन जो है आपका वो मिल जाता है कॉम्प्रिहेंशन का। लेकिन आप में से 99% स्टूडेंट्स के लिए मैं ये बोल सकता हूं कि आप सारे कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व नहीं कर पाते हो। जी हाँ, और आज मैं यही प्रॉब्लम आपकी सॉल्व करूंगा। CSAT 2023 जितने लोग भी देने वाले हैं यूपीएससी का एग्जाम, मेरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा लास्ट तक, और इस पूरे के पूरे कंटेंट का पीडीएफ आपको टेलीग्राम के ग्रुप में मिलेगा। आज मैं इसे 4 से 5 स्टेजेस में तोड़ने वाला हूं कि आपको जो पसंद आए उस तरीके से आप लोग क्या करिए, पूरे पूरे गद्यांश को, कॉम्प्रिहेंशन को पढ़िए और क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। 100% मैं कह रहा हूं कि यदि आपने वीडियो देख लिया तो आप कॉम्प्रिहेंशन में कम से कम जितनी आवश्यक अंक हैं जरूर लेकर आएंगे। चलिए बात करते हैं हम लोग, थोड़ा हम लोग यूपीएससी के पैटर्न को यहाँ पर समझ लेते हैं, बस एक मिनट लगेगा। जो नए विद्यार्थी हैं वो ध्यान से देखेंगे। आप यदि यूपीएससी का एग्जाम देने जाते हैं डियर, आपको 3 स्टेजेस देखने के लिए मिल जाते हैं। पहला आपको प्रीलिम्स का मिलेगा, सेकंड आपको जो मिलेगा प्री क्वालिफाई होने के बाद आप मेंस देने जाएंगे मुख्य परीक्षा, उसके बाद आप जाएंगे लास्ट में इंटरव्यू साक्षात्कार देने, ठीक है। और आज हम लोग बात कर रहे हैं CSAT में कॉम्प्रिहेंशन की, तो प्रीलिम्स जो है, प्रीलिम्स में आपके 2 स्टेज देखने के लिए मिलते हैं, मतलब 2 पेपर होते हैं, एक ही दिन दोनों पेपर कंडक्ट होते हैं। फर्स्ट मीटिंग में आपका जो पेपर होता है वो जीएस का होता है, सामान्य अध्ययन का, जिसमें सारे सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। सेकंड मीटिंग में आपका जो पेपर उसी दिन होगा, हम उसे CSAT बोलते हैं। CSAT का फुल फॉर्म हिंदी में होता है civil service aptitude test. English में यदि हम लोग इसकी बात करें तो सिविल सर्विस एप्टीट्यूड टेस्ट, ठीक है। इसमें आपको 3 चीजें मुख्यतः पढ़नी पड़ती हैं और उन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। पहला है हमारा मैथमेटिक्स, ठीक है। उसके बाद आपको मिलेगा reasoning, reasoning ध्यानपूर्वक देखिएगा आप लोग। फिर आपको मिलेगा कॉम्प्रिहेंशन, निर्णय वगैरह लेने के भी कुछ टॉपिक होते हैं, लेकिन इन 3 पर आप लोग फोकस करिएगा। मैथमेटिक्स में मैंने 40 लेक्चर आप लोगों को प्रोवाइड कर दिए हैं, जाकर जरूर देख लीजिएगा। Reasoning में I think मैंने 7 टू 8 क्वेश्चन क्या किए हैं, टॉपिक बता दिए हैं, आप लोग देख लीजिएगा। अभी ये चलेगा। कॉम्प्रिहेंशन हम लोगों ने नहीं देखा था, तो आज हम लोग इसी को देखने वाले हैं। पहले आप पैटर्न समझ गए, सब्जेक्ट समझ गए, CSAT में है कॉम्प्रिहेंशन, और कॉम्प्रिहेंशन में आपको मैंने कितना बताया, 25 टू 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, 4 से 5 आपसे गद्यांश पूछे जाएंगे और उनमें इतने सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो चलिए थोड़ा हम लोग इसको और सही तरीके से समझते हैं। CSAT जो है वो क्वालिफाइंग पेपर है, आप सबको पता है या बताने की आवश्यकता है। क्वालिफाइंग पेपर है, इसमें आपको 33 परसेंट लाना पड़ता है। अब कॉम्प्रिहेंशन की महत्व आप लोग समझेंगे यहाँ पर। 33 परसेंट मतलब 80 क्वेश्चन टोटल होते हैं, उसमें से 27 यदि आपने सॉल्व कर दिया तो आप क्वालिफाई हो गए और आपकी इससे कोई मेरिट नहीं बनेगी CSAT से, ठीक है। आप सिर्फ क्वालिफाई करिए, मेरिट आपकी जीएस से बनेगी। जो आप क्वालिफाई करके मेरिट में आएंगे तो आप मेंस में जाएंगे। तो अब आप कहेंगे सर केवल यही क्वालिफाई कर लें, इसकी क्या आवश्यकता है? नहीं, आपको दोनों पेपर पास होने पड़ेंगे। इसमें आपको क्वालिफाई होना है और इससे आपकी मेरिट बनेगी। आपका नंबर कम आया, आप बाहर हो जाओगे। CSAT की उपयोगिता इसलिए है कि यदि आप CSAT को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो आपकी जीएस की कॉपी ही चेक नहीं होगी, इसलिए आपको CSAT पर थोड़ा फोकस करने की आवश्यकता है। लेकिन ये ध्यान में रखें कि हमें केवल 33 परसेंट लाना है, 80 में से 27 क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। और मैंने आपको बताया कि इन 80 में से 30 के करीब क्वेश्चन आपके क्या हो जाते हैं, कॉम्प्रिहेंशन के ही हो जाते हैं। <coughs> I am sorry. तो आपको क्या करना है, कॉम्प्रिहेंशन पर फोकस करना है। आइए हम लोग अब जानने की कोशिश करते हैं कि कॉम्प्रिहेंशन किस तरह से महत्वपूर्ण है और कैसे हम इसे सॉल्व करेंगे। महत्व समझ गए आप। हल करने की रणनीति चार से पांच मैंने स्ट्रेटजी आप लोगों के लिए तैयार की है और उसी को मैं आज बताने वाला हूं। फर्स्ट टाइप आपका क्या होगा, जो आप लोग अमूमन करते हैं, प्रत्येक विद्यार्थी को तो मैं नहीं कहूंगा, कुछ विद्यार्थी हैं ऐसे, मतलब 80 से 90 परसेंट हैं वो ऐसा करते हैं। सबसे पहले वो गद्यांश को पढ़ते हैं, फिर महत्वपूर्ण अंशों को अंडरलाइन करते हैं। जैसे कि ये गद्यांश हो गया, इस तरह से लाइनें हैं उसकी, तो आप क्या करते हैं, पढ़ते पढ़ते जो आपको इंपॉर्टेंट लगता है आप उसे हाईलाइट करते हैं, जैसे बुक रीडिंग करते हैं, एनसीईआरटी वगैरह। उसके बाद आप प्रश्न को पढ़ते हैं, प्रश्न को पढ़ने के बाद आप विकल्प पर जाते हैं और सोचते हैं कि मैं इससे सॉल्व कर दूं, सॉल्व हो भी जाता है। कई बार ऐसा होता है कि जब आप गद्यांश को पढ़ने के बाद अंडरलाइन कर लेते हैं, क्वेश्चन को पढ़ के आप जब ऑप्शन पढ़ते हैं, विकल्प पढ़ते हैं, तो आप पूरा गद्यांश ही भूल जाते हैं। तो जो अंडरलाइन चीजें हैं वो आपको हेल्प करेंगे। पहली स्ट्रेटजी तो आपकी ये हो गई कि गद्यांश को पढ़ के हाईलाइट कर लीजिए इंपॉर्टेंट चीजें, और उसके बाद आप क्वेश्चंस को पढ़िए, फिर विकल्प पे जाकर आंसर लगा दीजिए। आप लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जो इस तरह से सॉल्व करते हैं, जरूर बताइएगा। अब दूसरी स्ट्रेटजी पर चलिएगा। हल करने की रणनीति हमारी दूसरी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले विकल्प को पढ़िए, उल्टा चलिए, फिर आप गद्यांश को पढ़िए, तब जाके आप उत्तर दीजिए। मैं आपको ये चीज क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि देखिए आप पहले क्या किए, आप गद्यांश को पढ़ लिए। ध्यान से सुनिएगा, जो पहली स्ट्रेटजी थी, गद्यांश को आपने रीड कर लिया, उसके बाद आपने क्या किया, क्वेश्चन को पढ़ा, फिर आप ऑप्शन पढ़े। अब आप जब आंसर करने की स्थिति में आएंगे तो चीजें भूल जाएंगे। और यदि आप पहले ही विकल्प को पढ़ लें, ऑप्शन को पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद आप क्या करिए, गद्यांश पर जाइए, पढ़ते रहिए, हाईलाइट करते रहिए, आपको आंसर मिलता जाएगा। फिर आप क्या करें, उत्तर दे दें। तो ये स्ट्रेटजी मेरे हिसाब से बेस्ट होनी चाहिए आप लोगों के लिए। बहुत ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, छोटा सा ही वीडियो होगा लेकिन इंटरेस्टिंग होगा। आइए तीसरी रणनीति पर चलते हैं।
केवल विकल्प को पढ़कर अनुमान लगाना है, लेकिन जब समय कम बचे, टाइम कम है तो विकल्प को पढ़िए और थोड़ा सा एक निगाह क्या करिए, इस तरह से दौड़ा लीजिए गद्यांश पर पूरे, तो आपको अनुमान लगाना पड़ जाएगा। क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया है कि कई बार ऐसा होता है कि आप जो पूर्व धारणा लेकर आते हैं ना, पूर्व धारणा से आपका कॉम्प्रिहेंशन पूरी तरह से गलत हो जाता है। लेकिन कई गद्यांश आपको ऐसे दिए जाते हैं जिसमें आपको पूर्व धारणा को भी लेकर चलना पड़ेगा, तो आप विकल्प पढ़ के अनुमान लगाएंगे तो भी आपको पता चल जाएगा। लेकिन आपको यह ध्यान देना होगा कि जो हमारा गद्यांश है यह पूर्वधारणा पर आधारित है या नहीं है। यह कैसे पता चलेगा, मैंने एक वीडियो इसके लिए स्पेशल प्रोवाइड कर दिया है, ठीक है। तो जब आपके पास टाइम कम हो तो विकल्प को पढ़कर आप अनुमान लगा सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट चौथे पर आइए। सबसे पहले आपको क्या करना है कि प्रश्न की टर्मिनोलॉजी को समझिए। अब आप कहेंगे सर टर्मिनोलॉजी क्या है? टर्मिनोलॉजी का शाब्दिक अर्थ होता है शब्दावली। पहले आप प्रश्न की शब्दावली को समझिए और क्या करिए, सोचिए कि ये कहना क्या चाह रहा है, शब्दावलियां क्यों ऐसी यूज की गई, क्योंकि आपसे कई शब्दावलियां ऐसी है जो पढ़ा दिया जाएगा, सॉरी उसमें दे दिया जाएगा और आप उसे समझ ही नहीं पाएंगे। तो आप शब्दावली को समझें, उसके बाद क्वेश्चंस का आंसर करने की कोशिश करें। और जो आपका लास्ट स्टेज है, पंचम प्रकार है, वो क्या है, शीर्षक तथा उपशीर्षक ढूंढिए। जी हाँ, आप लोग शीर्षक चुनिए, क्योंकि जो लेखक है वो क्या कहना चाह रहा है, किसके बारे में कहना चाह रहा है, उससे भी आपकी मनोवृत्ति एक तरह से तेज होगी, आपके समझ में आएगा कि आपको किस तरह से चीजों को सॉल्व करना है। और इसका एग्जाम्पल मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, जो टर्मिनोलॉजी की मैं बात कर रहा हूँ ना, सबसे पहले यहाँ पर देखिए हमारे निवेश निर्णयों में, मैं थोड़ा इसे चेंज कर लूँ क्योंकि ये कलर थोड़ा मिक्स हो रहा है, है ना। हाँ, हमारे निवेश निर्णयों में से सबसे महत्वपूर्ण होता है संपत्ति का विनिधान। अब देखिए मैंने टर्मिनोलॉजी क्यों बोला, शब्दावली। शब्दावली समझने के लिए मैंने आपको क्यों बोला कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो विनिधान के बारे में जानते हैं, ठीक है। पूर्वानुमेयता, पूर्वानुमेयता, अब ये सब क्या है, ये शब्दावलियां हैं और इन्हें समझना पड़ेगा। इसके लिए आपको हिंदी की वोकेबुलरी आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए, ठीक है, इसलिए आपको ये सारी चीजें देखनी है। मैंने जैसे शीर्षक और उपशीर्षक की बात की तो आप इसे पढ़ेंगे तो शीर्षक आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि निवेश के निर्णयों की बात की जा रही है, फाइनेंस से रिलेटेड है। पूरा पैराग्राफ आगे तक था, मैंने उसे कट कर दिया है, मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए लेकर आया हूं। साल 2020 का ये क्या है, सिंपल पेपर है, ठीक है, 2020 में पूछा गया था सी सेट में, इसलिए मैं आपको ये चीजें दिखा रहा हूं। तो आप इस तरह से चीजों को सॉल्व करिए। तो हम लोगों ने सबसे पहले क्या सीखा, वीडियो खत्म हो चुका है। पहले हमने सीखा कि पहले गद्यांश को पढ़ना है, फिर उसके बाद आगे बढ़ते जाना है। सेकंड में हमने क्या सीखा कि हमें क्या करना है, हमें विकल्प पहले पढ़ना है। जिसकी जो कैपेसिटी हो जरूर कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा प्रकार अच्छा लगा, कौन सा टाइप आपको सही लगा। थर्ड में हमने क्या सीखा, टाइम कम बचा हो तो पूर्वानुमान पर चलिए, आप अनुमान लगाइए।
ठीक। और फोर्थ पर हमने देखा टर्मिनोलॉजी, मतलब हमें शब्दावलियां समझनी है पहले, ठीक है, हिंदी की बात कर रहा हूं मैं। पांचवें प्रकार की है शीर्षक तथा उपशीर्षक ढूंढना, आप यहां पर देख ही रहे हैं। तो इस तरह से आप लोग जो आपको तरीका सही लगे पांच के पांचों में से कोई भी एक फॉलो करिए आप लोग और क्वेश्चन को सॉल्व कर दीजिए। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करिएगा। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।